जय माता रानी दोस्तों, neeta vikram चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त नीता। माता रानी के नाम का जयकारा सदैव लगाएं। कमेंट सेक्शन में जय माता रानी अथवा ओम नमो भगवते वासुदेवाय दोनों में से कोई भी मंत्र अवश्य लिखिए, आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा फूल बताने वाली हूँ जिसे अक्षय तृतीया के दिन पे श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी को चढ़ाने से आपके जीवन में सुख, सौभाग्य और सफलता की प्राप्ति होना निश्चित हो जाता है। क्योंकि दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन करे हुए पुण्य कर्मों का फल आपको अवश्य प्राप्त होता है, वह अनंत समय तक आपके साथ रहते हैं। वर्ष 2020 में अक्षय तृतीया का महान पर्व आपको कब मनाना है, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। वर्ष 2020 में अक्षय तृतीया 26 अप्रैल 2020 की तारीख को मनाई जाएगी। इस दिन रविवार संडे का दिन है। बैसाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि है और दोस्तों इस दिन पे है रोहिणी नक्षत्र, जो इस दिन को और भी ज़्यादा शुभ योग संयोग प्रदान कर रहा है। इस दिन पे दोस्तों अक्षय तृतीया का पूजन करने से, जप, तप, स्नान, दान इत्यादि कार्य करने से अनंत गुना फलों की प्राप्ति होती है। यह पुण्य अनंत समय तक आपके साथ रहता है। इसलिए दोस्तों इस तिथि को अक्षय तृतीया कहते हैं। कई लोग इसे सर्वार्थ सिद्धि मुहूर्त भी कहते हैं। ऐसा माना जाता है इस दिन से शुरू करे हुए कार्य, इस दिन से कोई भी शुभ कार्य करने से उसमें कभी भी असफलता नहीं मिलती। अभूज मुहूर्त भी कई लोग इस दिन को मानते हैं, परंतु दोस्तों यह सही नहीं है। मुहूर्त आदि के विषय में आपको एक बार गणना ज़रूर कर लेनी चाहिए। अक्षय तृतीया का दिन दोस्तों बहुत सारे सुख सौभाग्य से भरा होता है। यह दिन दिवाली, दशहरा, चैत्र की प्रतिपदा जितना ही महत्वपूर्ण होता है। सभी सनातन धर्मियों का प्रधान त्योहार होता है अक्षय तृतीया के दिन पे। इस दिन जब तक पूजा पाठ, दान इत्यादि करने से अनंत गुना फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, सफलता प्राप्त करने के लिए सदैव हम कोई ना कोई उपाय पूजा पाठ करते रहते हैं, परंतु इस दिन यदि आप पूजा पाठ करके भगवान से आशीर्वाद स्वरूप सदाचरण, सद्गुणों का आशीर्वाद लेते हैं तो इनका पुण्य फल भी आपको अनंत गुना होकर प्राप्त होता है और यह अक्षय रहता है। जिस मनुष्य के पास सदाचरण और सद्गुण है उसके जीवन में धन धान्य, सुख सौभाग्य की कभी कमी नहीं होती। तो दोस्तों इस दिन पूजा पाठ करने के बाद भगवान के सामने प्रार्थना करिए और उन्हें ज़रूर कहिए कि वह आपके जीवन को सदाचरण और सद्गुणों से ओतप्रोत कर दें। दोस्तों, भविष्य पुराण के अनुसार सतयुग व त्रेतायुग का प्रारंभ भी इसी तिथि से हुआ था। दोस्तों, इसलिए इसे युगादि तिथि कहा जाता है। युगादि तिथि, संक्रांति इत्यादि इन दिनों का दोस्तों विशेष महत्व होता है। इस दिन पर जो भी कार्य आप करते हैं उनका फल कई हजार गुना होके आपके कर्मों में सम्मिलित हो जाता है।
दोस्तों, यह ऐसी खास तिथि है जिस दिन पर भगवान श्री हरि विष्णु के तीन अवतारों का अवतरण हुआ था। पहला अवतार है नर नारायण का अवतार, दूसरा अवतार है हयग्रीव अवतार और तीसरा अवतार है भगवान विष्णु का छठा रूप भगवान परशुराम। इन सभी का अवतरण इसी तिथि पे हुआ था। साथ ही ब्रह्मा जी के पुत्र अक्षय कुमार का अवतरण भी इसी तिथि पे हुआ था। दोस्तों, इस दिन पर ही बद्रीनाथ के कपाट खुलते हैं और भगवान श्री लक्ष्मी नारायण का पूजन शुरू हो जाता है। दोस्तों, भगवान बद्रीनाथ के रूप का पूजन भी किया जाता है। साथ ही साथ दोस्तों, श्री कृष्णा भी इस त्यौहार का मुख्य हिस्सा है, क्योंकि इस दिन वृंदावन में स्थित बांके बिहारी के चरणों के दर्शन होते हैं। दोस्तों, यह साल में केवल एक ही दिन में आपको बांके बिहारी के चरण कमलों के दर्शन होते हैं। बाकी सभी दिन बांके बिहारी के चरण कपड़ों से ढके रहते हैं, इसलिए इस दिन का विशेष महत्व होता है। ऐसा माना जाता है जिस दिन पर आपको भगवान के चरणों के दर्शन हो जाते हैं, आपको साक्षात ईश्वर की प्राप्ति हो जाती है। इसलिए इस दिन पर यदि आप वृंदावन जाके उनके दर्शन करते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही सुख सौभाग्य की बात होगी। परंतु दोस्तों, यह महामारी का समय है। इस समय में आप अपने घर पे रहें और किसी भी तरह से मंदिर इत्यादि में जाके आप पूजन नहीं कर सकते। अब घर पे रह के आप दोस्तों कैसे पूजन करेंगे जिससे कि आपको अनंत गुना फलों की प्राप्ति होगी और आपके हर कार्य सिद्ध हो जाएंगे। दोस्तों, साथ ही साथ एक विशेष बात भी है। इस दिन पर ऐसा माना जाता है कि महाभारत का युद्ध समाप्त हुआ था और द्वापर युग की समाप्ति हो गई थी। तो दोस्तों, इस दिन से जो भी आपके जीवन के कष्ट, शोक, दुख इत्यादि हैं, यदि आप चाहते हैं वो भी समाप्त हो जाएं तो भगवान का जब तक पूजा पाठ ज़रूर करिए। अक्षय तृतीया का शुभ मुहूर्त मैं आपको बताने वाली हूँ। दोस्तों, अक्षय तृतीया की तिथि का प्रारंभ 25 अप्रैल दिन में ग्यारह बज के पचास मिनट पे होता है और तिथि की समाप्ति 26 अप्रैल दिन में एक बज के इक्कीस मिनट पे होती है। दोस्तों, अक्षय तृतीया की यह जो सूर्य उदया तिथि है यह हमें 26 अप्रैल को मिल रही है। इसलिए हम सभी को यदि आप व्रत, पूजा पाठ, दान, जप तप, स्नान जो भी कर्म कर रहे हैं, यह आपको 26 अप्रैल को करना सबसे शुभ बताया गया है। सुबह पाँच बज के चौवन मिनट से लेके दिन में बारह बज के अट्ठारह मिनट के बीच में अपने घर में जप तप, पूजा पाठ, दान इत्यादि ज़रूर कर लें। जो भी लोग इस दिन पे व्रत कर रहे हैं, सुबह के समय में अपने नित्य कार्यों इत्यादि से निवृत्त हो जाएं, भगवान के पूजन का संकल्प लें। इस दिन भगवान को हो सके तो पंचामृत से स्नान करवाएं। दोस्तों, यहाँ पे आप श्री हरि विष्णु, माँ लक्ष्मी की प्रतिमा, घर में रखे हुए श्री यंत्र या फिर लड्डू गोपाल, बाल गोपाल, इन सभी चीज़ों को पंचामृत से स्नान करा के इस विशेष त्योहार पे आप स्वच्छ ज़रूर करें। ऐसा करने से आपको कई गुना फलों की प्राप्ति होती है। पुष्पों की माला पहनाएं, सुगंध अर्पित करें। जो भी आपके पास इत्र, सेंट इत्यादि रखा हो वो भगवान को ज़रूर अर्पित करें। इस दिन पर जो भगवान नर नारायण हैं, यदि हम श्री हरि विष्णु के नर नारायण रूप की उपासना करते हैं तो उन्हें सिके हुए जौ या गेहूं का सत्तू अर्पित करना चाहिए। परशुराम भगवान के लिए कोमल ककड़ी, दोस्तों ककड़ी मार्केट में मिलती है, हरे रंग का फल होता है, वो आपको अर्पित करनी चाहिए। और हयग्रीव अवतार के लिए भीगे हुए चने की दाल अर्पित करना चाहिए। जैसा भी दोस्तों आपसे पूजा पाठ बन पाए उस हिसाब से आप पूजा पाठ कर लें। हो सके तो सुबह के समय स्नान करने से पहले अपने नहाने के पानी में कुछ बूंदें गंगा जल की अवश्य डाल दें, क्योंकि इस दिन पे गंगा जल से स्नान करने का विशेष महत्व होता है। साथ ही साथ दोस्तों इस दिन पे भगवान को कई सारी चीज़ों का भोग प्रसाद लगाया जाता है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है चावल। दोस्तों चावल यानी साबुत अक्षत, इसका पहले तो भगवान को भोग लगाया जाता है, उसके बाद इसका दान कर दिया जाता है। दोस्तों इस दिन पे आपको खास दान में बहुत सारी चीज़ें देना चाहिए, जिससे कि आपके जीवन के दुख, रोग, शोक, कष्ट दूर हो जाते हैं। जौ, तिल, चावल, इन सभी चीज़ों का दान दिया जाता है। जब पूजा पाठ, दान इत्यादि करके, हवन करके अपने पितरों का नमन भी करना चाहिए। दोस्तों इस दिन पे जो आपके पितृ आपके साथ में नहीं हैं, उनको याद करके उनके नाम से प्रार्थना करनी चाहिए कि उनकी आत्मा को शांति मिले। जो भी ज़रूरतमंद, दोस्तों वैसे इस समय पे बहुत सारे गरीब लोग हैं जिन्हें दो वक्त का भोजन भी नहीं मिल रहा, उनको भोजन का सामान आप देते हैं तो आपको कई गुना फलों की प्राप्ति होती है। कोई अपंग या दिव्यांग इंसान यदि आपको मिल जाता है, उन्हें भी दान देना चाहिए। इससे आपके बच्चों के ऊपर बहुत ही शुभ प्रभाव पड़ते हैं। चावल, नमक, घी, कपड़े, फल, मिठाई, छाता, तरबूज, खरबूजा, गिलास, बर्तन, सत्तू, इन सभी चीज़ों का दान देने से विशेष फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों आप में से कई सारे लोग अब ये जानना चाहेंगे इस दिन क्या जाप करना है। दोस्तों इस दिन श्री हरि विष्णु भगवान को प्रसन्न करने के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं, जितना यथाशक्ति हो आप जाप करें, या फिर ओम नारायणाय नमो नमः इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। या फिर दोस्तों लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए यदि आपके पास श्री यंत्र हैं तो ओम श्रीम ह्रीं श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीं श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का जाप ज़रूर करिए। पांच माला, एक माला, जितना आपसे बन पाए उतना जाप करिए। ये भी नहीं कर सकते तो दोस्तों सबसे आसान मंत्र बता रही हूँ, ओम श्रीम नमः। लक्ष्मी पूजा में इस मंत्र का जाप यदि आप कर लेते हैं तो आपकी पूजा सफल हो जाएगी, आपको यथायोग्य फलों की प्राप्ति होगी। दोस्तों, इस विधि से जब आप पूजन करते हैं तो आपका पूजन सिद्ध हो जाता है। अब हम दोस्तों बता देते हैं कौन सा फूल है जो कि आपकी हर मनोकामना पूरी कर देगा। इस दिन पर दोस्तों यदि आपको कहीं से सफ़ेद कमल का पुष्प मिल जाए या फिर सफ़ेद रंग का गुलाब या पीले रंग का गुलाब मिल जाए तो उसे श्री हरि विष्णु पे ज़रूर अर्पित करें। माँ लक्ष्मी के साथ श्री हरि विष्णु पे यदि सफ़ेद रंग का कमल, सफ़ेद रंग का गुलाब या पीले रंग का गुलाब इस दिन पूजा में अर्पित करा जाता है तो आपकी पूजा जल्दी से सिद्ध हो जाती है और आपको पूजा का पूरा पूरा फल मिलता है। तो दोस्तों, इस समय जबकि सब तरफ बंद है, लॉकडाउन है, सिर्फ एक फूल यदि आपको मिल जाता है तो आपकी पूजा पूरी हो जाएगी। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक करिए और अभी तक अगर neeta vikram चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आपको व्रत त्योहारों संबंधी सभी जानकारियाँ निःशुल्क प्राप्त होती रहेंगी। अगली बार फिर आपसे मिलूंगी, तब तक अपना, अपने परिवार का ख्याल रखिए और इसी तरह neeta vikram चैनल पे प्यार और सपोर्ट बना के रखिए। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए और घर में रहिए। नमस्ते दोस्तों।